G twenty presidency के दौरान जो ग्लोबल स्पॉटलाइट है वो भारत पर है और इस दौरान अपनी प्रेसिडेंसी के दौरान भारत ने विशेषकर डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में जो उसकी स्ट्रेंथ है उसको शोकेस किया है दुनिया के सामने। जी ट्वेंटी सम्मेलन से भारत की क्या अपेक्षाएँ हैं और विशेषकर Digital Economy से जुड़े क्या इश्यूज हैं जिन पर राज्य लेवल पर एक कंसेंसस बनने की उम्मीद है। मेरे साथ IT और इलेक्ट्रॉनिक्स राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर हैं, जिन्होंने जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के दौरान Digital Economy को लेकर जो डेलिब्रेशंस थे उसको भारत की जो बात है, जो इश्यूज है, उनको दुनिया के सामने रखा। पहला सवाल यह है कि आपकी अपनी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या आउटकम्स होंगी Digital Economy के कॉन्टेक्स्ट में भारत के?
देखिए, आपने कहा कि जी ट्वेंटी के भारत के प्रेसिडेंसी के दौरान एक तरह से भारत पर स्पॉटलाइट है, वो तो है ही, और उसमें कोई दो राय नहीं है कि इस जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी में भारत का एक इम्प्रेशन ग्लोबल इकोनॉमी और ग्लोबल जियो पॉलिटिक्स पर रहेगा। लेकिन साथ-साथ भारत का जो छवि है, भारत का जो अचीवमेंट्स हैं और जो अचीवमेंट्स रहे हैं और जो हमने प्रोग्रेस किए हैं, उसका इम्पैक्ट भी बहुत बड़ा पड़ेगा आने वाले सालों और दशकों में दुनिया के सोच और दुनिया के आगे जाने का ढंग पे। तो मेरा मानना यह है कि आप टेक्नोलॉजी के दुनिया में देखिए, technology for the good of people जो हम डीपीआई कहते हैं, उसमें एक तरह से जी ट्वेंटी में पहली बार एक कंसेंसस बना है और वो भारत के प्रेसिडेंसी के दौरान बना है। दूसरा, cyber security for digital economy, इस पर भी एक कंसेंसस बन गया है कि ये इम्पोर्टेंट मुद्दा है। और तीसरा, ये पोस्ट कोविड के डिजिटाइजेशन की दुनिया में जो स्किल्स की इम्पोर्टेंस है, डिजिटल स्किल्स की इम्पोर्टेंस है, ये इशू जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2015-16 में शुरू किया था, उस एक, एक तरह से उसका एफर्ट आज के दिन में दुनिया के देश सब मान रहे हैं कि ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। और अगर एक चौथा इशू ये है कि ग्लोबल साउथ जो इतने साल और दशकों से एक तरह से फ्यूचर ऑफ द वर्ल्ड के डिस्कशन से एक्सक्लूड थे, एक्सक्लूडेड थे, प्रधानमंत्री मोदी जी ने उनको एक तरह से इंक्लूड किया है। और जो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास वो हमारे देश के कॉन्टेक्स्ट में करते करते थे, करते हैं, उन्होंने उसको ग्लोबल स्टेज पे उस फिलॉसफी और आइडियोलॉजी का भी रखा है कि सबको मिलाकर, सबको मिलकर, सबके साथ विश्वास बनाकर, छोटे देश हो या बड़े देश हो, और उस, उस एक तरह से भारत ने ग्लोबल साउथ के छोटे देशों को एक तरह से एक लीडरशिप प्रदान किया है, और वो भी मैं मानता हूँ एक बहुत बड़ा परमानेंट इफेक्ट होगा on the future of the world.
Ji, यूपीआई के कॉन्टेक्स्ट में अगस्त महीने में 10 बिलियन से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस हुए और इस पर भी ग्लोबल स्पॉटलाइट रहा है। बहुत सारे देशों ने कहा हम आपका यूपीआई सिस्टम समझना चाहते हैं, आपसे मदद चाहिए।
हाँ जी।
कितने देशों के साथ अभी तक डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के कॉन्टेक्स्ट में भारत ने अपने जो स्ट्रेंथ्स हैं उनको शेयर करने का फैसला किया है?
देखिए, हम हम प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसके पावर को जानते हुए उन्होंने कहा कि जो भी ऐसा देश है जो आज तक डिजिटाइजेशन या उनके इकोनॉमी और गवर्नेंस में डिजिटाइजेशन का जो तेज़ी था वो कम था या वो आ, उसके कॉस्ट के कारण वो डिजिटाइज न कर पाए, एक तरह से एक्सक्लूड थे ये डिजिटाइजेशन की दुनिया से। भारत के डीपीआई उन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफर किया है हर देश को और आठ ऐसे देश हैं जिन्होंने भारत के साथ एमओयू अभी साइन कर लिए हैं और मेरे हिसाब से 20, 25, 30 और नेशन ऐसे हैं जो करना चाहते हैं और हम एक स्टडी स्टेप से करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा इशू ये है कि इस जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के दौरान, भारत के इस प्रेसिडेंसी के दौरान इस डीपीआई पर जो भारत ने नौ साल, आठ साल प्रधानमंत्री मोदी मोदी जी के विजन के कारण बनाया है, उस डीपीआई के प्रक्रिया, उस डीपीआई के ताकत, उस डीपीआई के ट्रांसफॉर्मेशनल बेनिफिट्स को पूरे दुनिया के देश आज मान रहे हैं और एक तरह से उस पर, उसके फ्रेमवर्क पर, उसके प्रिंसिपल्स पर एक कंसेंसस पर है। तो इंडिया एक केस स्टडी बन गया है दुनिया के देशों के लिए और दुनिया के लोगों के लिए कि टेक्नोलॉजी कैसे यूज़ किया जाता है लोगों के जीवन में बदलाव लाने के लिए। वही है डीपीआई का ताकत और डीपीआई का मैजिक। तो आठ कंट्रीज के साथ हम काम कर रहे हैं और आने वाले दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीज के साथ हम मिलकर इंडिया के डीपीआई और ग्लोबल डीपीआई रिपोजिटरी जो हम मैनेज करेंगे वो भी ऑफर करेंगे।
इसी के साथ जुड़ा हुआ एक सवाल चुनौतियों को लेकर है, क्योंकि जब आप Digital Economy को और आगे ले जाना चाहते हैं तो साथ में साइबर सिक्योरिटी का सवाल भी महत्वपूर्ण होता है। तो G20 Summit के कॉन्टेक्स्ट में साइबर सिक्योरिटी को लेके क्या इश्यूज हैं जिन पर डेलिब्रेशंस हुआ और क्या आगे कंसेंसस?
नहीं, साइबर सिक्योरिटी एक Digital Economy के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इस पर एक तरह टोटल कंसेंसस बन गया जी ट्वेंटी में, क्योंकि साइबर सिक्योरिटी और इंटरनेट और साइबर स्पेस इतना एक बॉर्डरलेस स्पेस है और वो यहाँ पे कोई कंट्री के बॉर्डर पे रुकता नहीं है। एक ग्लोबल अंडरस्टैंडिंग उस, उस पर बनाना बहुत ज़रूरी था और इस जी ट्वेंटी के दौरान, भारत के प्रेसिडेंसी के दौरान उस इम्पोर्टेंट मुद्दे पे एक ग्लोबल कंसेंसस बन गया है कि ये साइबर सिक्योरिटी के लिए हमें मिलकर काम करना चाहिए और ग्लोबल प्रोटोकॉल्स लाने चाहिए।
और इस कॉन्टेक्स्ट में डिजिटल इंडिया एक्ट भी जो आप प्रस्तावित है, इसमें आप ऑलरेडी डेलिब्रेशंस कर रहे हैं जो नए क्राइम्स हैं, साइबर क्राइम्स,
हम हम तो देखिए दुनिया के देश पहचान रहे हैं कि भारत एक तरह से लीडरशिप दिखा रहा है दुनिया के देशों को कि क्या होने चाहिए टेक्नोलॉजी, क्या होने चाहिए टूल्स और क्या होने चाहिए लेजिस्लेशन फ्रेमवर्क। तो हम आगे बढ़ रहे हैं, हम दुनिया के सबसे बड़े कनेक्टेड कंट्री तो हैं ही और 2025 तक 120 करोड़ भारतवासी हमारे इंटरनेट से जुड़ेंगे और इसके लिए हमारे जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा है कि ओपन, सेफ एंड ट्रस्टेड और अकाउंटेबल इंटरनेट के लिए जो भी लेजिस्लेशन लाने हैं, मॉडर्न फ्यूचर रेडी लेजिस्लेशन हम लाएंगे।
और डिजिटल इंडिया एक्ट उसका हिस्सा होगा।
एकदम एकदम।
जी, हमसे बात करने के लिए शुक्रिया। तो दिल्ली से आजम के साथ Himanshu Shekhar, NDTV India.